आज की इस हेल्फ वीजियों में हम बात करेंगे कान दर्द की कान दर्द से लेकर कुष्ट रोग तक की समस्याओं में फायदेमन होती है राई जी हाँ, राई का इस्तमाल खाने में स्वाध बढ़ाने के लिए किया जाता है लेकिन खाने को स्वाधिष्ट बनाने वाली राई से आप कई हेल्फ प्रॉब्लम से भी छुटकारा पासकते हैं तो आईए जानते हैं कि राई से आप कैसे अपने कान के दर्द को दूर कर सकते हैं पर इसको जानने से पहले आप उमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और उस बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप उमारी लेटेस्ट वीडियोज डेली देख सकी नमबर वन फोडे फुनसी राई के घोल को हफते में तीन बार सिर पर लगाने से कुछी समय में फोडे फुनसी गायब हो जाएगे नमबर टू जोडो का दर्द राई को पीस कर कपूर में मिक्स करके रोजाना मालिश करने से जोडो और घुटनों का दर्द कुछी समय में गायब हो जाएगा 3. कुष्ट रोग कुष्ट रोग को दूर करने के लिए राई के आटे को गाई की दूद में मिलाक कर रोजाना लगाएं कुछ दिनों तक इस लेव का इस्तिमाल करने से कुष्ट रोग दूर हो जाएगा 4. कान दर्द इसे olive oil में mix करके 2-3 बूंदे रोजाना कान में डाले इससे दर्द गायव होने के साथ-साथ infection भी खतम हो जाएगा 5. काले होट कई बार गलत-गलत प्रोडक्ट्स और धूम्रपान से होट काले हो जाते हैं तो ऐसे में काला पंदूर करने के लिए रोजाना राई को पीस कर अपने होटो पर लगाएं इससे आपके होटो का काला पंदूर हो जाएगा तो आज की इस हेल्थ वीडियो में हमने जाना कि छोटी सी दिखने वाली काली राई आपके कान के दर्द और आपकी हेल्थ प्रोब्लम से आपको छुटकारा दिला सकती है ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें Till then eat healthy and stay fit Thank you